जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul tech Bazaar में। दोस्तों लेटेस्टली लॉन्च हुए तो ब्यूटीफुल मोबाइल हमारे पास में है POCO M5 और Redmi 11 Prime। इस वीडियो में दोस्तों डीप speed test हम करने वाले हैं, देखते हैं कि कौन सा मोबाइल आगे निकलता है। वैसे आपको बता दूं दोनों ही मोबाइल जो है मोस्टली सेम ही स्पेसिफिकेशन के साथ में आते हैं, बट बैक की डिज़ाइन अगर यहाँ पे आप देखोगे तो दोनों की डिफरेंट है और काफ़ी अच्छा लुक यहाँ पे मिलता है। पोको में आपको लेदर बैक डिज़ाइन मिलता है एंड Redmi 11 Prime में शाइनी टेक्सचर डिज़ाइन मिलता है। दोनों में ही MIUI 13 का सपोर्ट मिलता है Android 12 के साथ में। और यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों की जो रैम है यहाँ पे six G B one twenty eight G B मैं यूज़ कर रहा हूँ, टू जी बी का यहाँ पे जो है रैम बूस्टर का सपोर्ट मिलता है। और यहाँ पे जो प्रोसेसर है Helio G99 processor है जो कि एक सिक्स एन एम प्रोसेसर है। और साथ ही में दोस्तों सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की F H D plus display मिलता है और ये जो डिस्प्ले है नाइन्टी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में मिलता है। दोस्तों चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हम बूटिंग टेस्ट करने वाले हैं। दोनों ही मोबाइल को सेम टाइमिंग पे मैं टैप करता हूँ बूट करने के लिए एंड देखते हैं कौन सा मोबाइल सबसे फास्ट बूट होता है। यहाँ पे वीडियो को थोड़ा सा मैंने फास्ट फॉरवर्ड कर दिया। पोको मी की ब्रांडिंग आ चुकी है एंड देखते हैं POCO M5 जो है दोस्तों पहले यहाँ पे बूट हो चुका है। इस बूटिंग टेस्ट में POCO M5 जो है पास होता है। तो हम यहाँ पे ऐप डाउनलोडिंग टेस्ट करने वाले हैं। बारह एम बी का ये गेम है एंड यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों ही मोबाइल जो है सेम वाईफाई Realme X7 से कनेक्टेड हैं। अगेन से सेम टाइमिंग पे मैंने यहाँ पे टैप किया है, देखते हैं कि कौन सा मोबाइल सबसे फास्ट इस ऐप को इंस्टॉल करता है। वैसे थोड़ा सा यहाँ पे मैंने फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है और दोनों ही मोबाइल दोस्तों समान टाइमिंग पे चल रहे हैं, इक्वल ही है, बट यहाँ पे प्ले का बटन पहले आ चुका है POCO M5 में और then थोड़े ही सेकंड के बाद Redmi 11 Prime में। तो इस ऐप डाउनलोडिंग टेस्ट में POCO M5 जो है विनर बनता है। अब दोस्तों दोनों ही मोबाइल में जिसमें G99 processor है, हम यहाँ पे डाउनलोडिंग अपलोडिंग टेस्ट करने वाले हैं और थोड़ा सा वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड मैंने किया है। थर्टीन एम बी और फिफ्टीन पॉइंट नाइन एम बी यहाँ पे आप देख सकते हो। जो प्राइम है उसमें थोड़ी सी ज़्यादा डाउनलोडिंग स्पीड है, अपलोडिंग स्पीड थोड़ी सी ज़्यादा M5 में है। तो दोनों ही यहाँ पे इक्वल इक्वल ही मुझे लगता है। थोड़ी सी डाउनलोडिंग स्पीड यहाँ पे आपको प्राइम में अच्छी मिलती है। अब दोस्तों यहाँ पे C P U throttling test हम करने वाले हैं। इस टेस्ट के थ्रू हमें यहाँ पे पता चल जाता है कि सीपीयू को कितना थ्रोटल करना पड़ता है अगर आप मल्टीटास्किंग या फिर गेमिंग कर रहे हो। तो भाई इस टेस्ट में जो है मिनिमम फाइव मिनट लगते हैं। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है। आपके पास समय आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों रिजल्ट हमारे सामने आप देख सकते हो, मोस्टली ग्रीन लाइन ही हमें मिल रही है, कोई भी येलो और रेड लाइन नहीं है। और स्कोर आप देख सकते हो 95 एंड 93%। तो यहाँ पे टू परसेंट से POCO M5 जो है विनर बन जाता है, बट अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे दोनों के ही स्कोर जो है सेम ही मिलते हैं। Helio G99 processor है, ये एक ट्वेल्व एन एम नहीं सिक्स एन एम प्रोसेसर है, इसलिए स्कोर आपको काफ़ी बेहतर मिलता है। दोस्तों काइन मास्टर ऐप के थ्रू अगर आप वीडियो एडिटिंग के लिए इस मोबाइल को ले रहे हो तो यहाँ पे मैक्स टू मैक्स आपको 1440p यानी QHD तक वीडियो आउटपुट आप ले सकते हो। एंड यहाँ पे आप 60 FPS का सपोर्ट दोनों में ही ले सकते हो, 1080p या फिर 1440p तक। तो यहाँ पे दोनों को ही हम यहाँ पे speed test करने वाले हैं, रेंडरिंग टेस्ट की हम अगर कोई वीडियो रेंडर करते हैं तो कौन सा मोबाइल सबसे फास्ट रेंडर कर पाता है। तो यहाँ पे देख सकते हो दोनों ही भाई भाई हैं और इक्वल तरीके से ये चल रहे हैं और इक्वल टाइमिंग पे ही दोस्तों दोनों ने ही वीडियो को रेंडर करके दिया है। तो स्पीड यहाँ पे आपको सेम ही मिलती है। दोस्तों बैकग्राउंड में कोई भी रनिंग ऐप नहीं है, बैकग्राउंड बिल्कुल भी क्लियर है, आप देख सकते हो। यहाँ पे कुछ ऑनलाइन गेम, कुछ हैवी गेम, ऑफलाइन गेम, कुछ ऑनलाइन ऐप और कुछ ऑफलाइन ऐप को हमने इंक्लूड किया है। हम यहाँ पे ऐप ओपनिंग टेस्ट करने वाले हैं। तो भाई सबसे पहले सबसे हैवी गेम और सबसे ज़्यादा ऑनलाइन खेले जाने वाले गेम को हम ओपन करके देखते हैं, BGMI को, PUBG को। और यहाँ पर थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड मैंने किया है। दोनों मोबाइल जो है सेम इक्वल स्पीड के साथ चल रहे हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों ही मोबाइल ने इसे सेम टाइमिंग पे ओपन किया है। थोड़ा सा इधर उधर हो सकता है बट सेम टाइमिंग हम इसे यहाँ पे बोलेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों Antutu benchmark score app open करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे भी सेम ही टाइमिंग पे ओपन हुआ है। M5 का जो Antutu benchmark score है three lakh eight seventy eight thousand के आसपास आता है और थोड़ा सा यहाँ पे कम मिलता है three lakh seventy five thousand Redmi Prime में। तो दोनों के ही स्कोर अप्रॉक्सीमेटली सेम ही है। अब यहाँ पे एक ऑफलाइन गेम टेम्पल रन को ओपन करके देख लेते हैं, जिससे हम पहले बहुत ही ज़्यादा खेलते थे। यहाँ पे भी दोस्तों आप देख सकते हो दोनों ही मोबाइल जो है सेम स्पीड पे ही जा रहे हैं। OS भी वही है, प्रोसेसर भी वही है और स्पीड भी आप देख सकते हो दोनों ने ही सेम यहाँ पे ओपन किया है। थोड़ा सा यहाँ पे पहले प्राइम ने ओपन किया है बट एक दो सेकेंड का फ़र्क होगा। अब यहाँ पे कैंडी क्रश देख लेते हैं ओपन करके। तो यहाँ पे भी दोस्तों आप देख सकते हो सेम ही लग रहा है। थोड़ा सा पहले यहाँ पे POCO M5 ने ओपन किया है पहले। अब यहाँ पे एक ऑफलाइन गेम कृष्णा को ओपन करके लिख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों दोनों ही मोबाइल जो है सेम स्पीड से चल रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा पहले Redmi 11 Prime ने यहाँ पे थोड़ा एक दो सेकंड से पहले ओपन कर लिया है। अब दोस्तों यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा खेला जाने वाला गेम लूडो किंग को ओपन करके देखते हैं कि कौन सा मोबाइल सबसे फास्टली इसे ओपन करता है, POCO M5 या फिर Redmi 11 Prime। दोनों ही मोबाइल में G99 processor है। थोड़ा सा पहले Redmi 11 Prime ने इसे ओपन किया है। अब दोस्तों YouTube को ओपन करके देख लेते हैं, जिस ऐप में आप ये वीडियो देख रहे हो, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है, इसी तरह के वीडियो आपको मिलते रहेंगे तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पे Redmi 11 Prime ने थोड़ा सा इससे पहले ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे क्रोम ऐप जिसमें हम सबसे ज़्यादा ब्राउजिंग करते हैं, यहाँ पे भी थोड़ा सा पहले Redmi 11 Prime ने ओपन किया है। फ्लिपकार्ट ऐप जो कि ऑनलाइन ऐप है और फ्लिपकार्ट बिग बिलियंस यहाँ पे चल रहा है, तो यहाँ पे आपको ये मोबाइल बहुत ही सस्ते में मिल सकता है। दोनों ही मोबाइल स्ट्रगल कर रहे हैं ओपन करने के लिए। POCO M5 ने इसे पहले ओपन किया है एंड अगेन से एक और ऑनलाइन शॉपिंग ऐप Amazon, जिसमें यहाँ पे ऑफ़र वाले सेल चल रहे हैं, इसमें भी ये मोबाइल काफ़ी सस्ते दाम में मिल रहे हैं दोनों भी। तो यहाँ पे जो है Amazon को सबसे पहले POCO M5 ने ओपन किया है। अब दोस्तों रैम मैनेजमेंट टेस्ट कर लेते हैं फटाफट से। अभी जितने भी speed test हमने यहाँ पे किए उसके बारे में बाद में बात करते हैं। सबसे पहले दोस्तों रैम मैनेजमेंट आपने देखा होगा दोनों ही मोबाइल का रैम मैनेजमेंट काफ़ी बढ़िया है और इसके लिए थम्स अप तो बिल्कुल बनता ही है दोनों ही मोबाइल के लिए, POCO M5 हो या फिर Redmi 11 Prime। यहाँ पे रैम मैनेजमेंट काफ़ी डिसेंट है। आपने देखा होगा कि जो गेम थे, जो ऐप थी, सभी दोस्तों रैम मेमोरी के अंदर थी, इसलिए ऐप को ओपन करने के लिए कोई भी टाइम नहीं लगा, कोई भी ऐप यहाँ पे रिबूट नहीं हुआ है। तो मोस्टली दोस्तों ये जो रैम मैनेजमेंट है बहुत ही अच्छा है। थोड़ा सा यहाँ पे रिबूटिंग टेस्ट में जो है POCO M5 आगे निकल गया, कभी यहाँ पे ऐप ओपनिंग या फिर डाउनलोडिंग टेस्ट में POCO M5 आगे निकल गया, बट डिफरेंट इतना भी नहीं था कि जिसे हम यहाँ पे बोल सके कि एक मोबाइल आगे है और एक मोबाइल बहुत ही पीछे। यहाँ बहुत ही माइनर सा डिफरेंस हमको speed test के अंदर देखने को मिलता है, बाकी ओवरऑल सारे फीचर्स यहाँ पे सेम ही मिलते हैं। बस यहाँ पे बहुत अगर बड़ा यहाँ पे फ़र्क डिफरेंस देखेंगे तो यहाँ पे डिज़ाइन का है। पोको में आपको जो है लेदर बैक डिज़ाइन मिलता है और यहाँ पे टेक्सचर शाइनिंग डिज़ाइन आपको मिलता है। तो दोनों में से आपको जो भी डिज़ाइन पसंद है आप इस मोबाइल के साथ जा सकते हो। G99 processor है, काफ़ी उम्दा प्रोसेसर है एंड ये जो दोनों ही मोबाइल है Amazon के अंदर या फिर मी डॉट कॉम के अंदर काफ़ी अच्छे डिस्काउंट में अभी मिल रहे हैं। दोनों ही मोबाइल की जो प्राइसिंग है उसमें भी ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। इसका जो पीस वेरिएंट है four G B sixty four G B ग्यारह बारह हज़ार रुपये के अंदर ऑफर के साथ आपको मिल रहा है, तो चेकआउट जरूर से करिएगा। एंड इस मोबाइल के रिगार्डिंग, दोनों ही मोबाइल के रिगार्डिंग आपको बहुत सारे वीडियो चैनल पे मिल जाएंगे, चेकआउट जरूर से करिएगा। दोस्तों इन मोबाइल के रिगार्डिंग आपके कोई डाउट क्वेश्चन है मुझे कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद बोलते रहिए, वंदे मातरम।